देखेंगे कि phosphatidylcholine और फॉस्फेटिडिल एथेनॉलामीन कैसे बनते हैं। सबसे मेजर जो पाथवे है कोलिन और इथेनॉलामीन के बनने का, वो डाइट के थ्रू है या फिर turnover of body phospholipids के थ्रू। अब जो phosphatidylcholine और इथेनॉलामीन है ये कैसे बनते हैं, इनके लिए सबसे पहले हम जो है कोलिन और इथेनॉलामीन जो डाइट या फिर टर्नओवर ऑफ बॉडी phospholipid से आती है हम उसको एक्टिवेट कराते हैं। अब एक्टिवेशन के लिए सबसे मेजर चीज़ हमारे पास क्या होती है, C D P. C D P bound structure जो होता है वो एक्टिवेटेड होता है। अब इसकी एक्टिवेशन के बाद हम इसकी फॉस्फोराइलेशन कराते हैं। फॉस्फोराइलेशन के लिए जो एंजाइम यूज़ होता है वो हमेशा काइनेज होता है, हमेशा काइन फॉस्फोराइलेशन फॉस्फोराइलेशन कराता है। अब ये फॉस्फोराइलेशन करा के बना देते हैं कोलिन फॉस्फेट और इथेनॉलामीन फॉस्फेट, जो कि आगे फिर ट्रांसफ़र होती है from nucleotide to molecule of tag, और वो बना देती हैं और वो फिर बना देती हैं phosphatidylcholine या फॉस्फोटिडिल एथेनॉलामीन। और इसमें रिलीज़ होता है हमारे पास सी एम पी का। अब हम देखेंगे कि फॉस्फोटिडिल एथेनॉलामीन और कैसे बनता है और ये फॉस्फोटिडिल एथेनॉलामीन आगे phosphatidylcholine कैसे बनाता है। अब इसमें हमारे पास आता है कि फॉस्फोटिडिल एथेनॉलामीन डी कार्बोक्सीलेज एंजाइम की प्रेजेंस में, डी कार्बोक्सीलेज की प्रेजेंस में क्या करवाता है, कार्बन डाइऑक्साइड को रिलीज़ करा देता है फॉस्फोटिडिल सेरीन से और फॉस्फोटिडिल एथेनॉलामीन बना देता है। अब ये एंजाइम है, इसका पूरा नेम नहीं याद होता तो आप डी कार्बोक्सीलेज याद करें और जो सबस्ट्रेट है उसका नाम पहले लगा दें। और फिर ये जो फॉस्फोटिडिल एथेनॉलामीन बनता है ये आगे कन्वर्ट होता है phosphatidylcholine में। फॉस्फोटिडिल एथेनॉलामीन की तीन दफ़ा मिथाइलेशन होती है in the presence of methyl transferases. तीन दफ़ा इसकी मिथाइलेशन कराते हैं। और मिथाइल ग्रुप डोनर क्या है, मिथाइल ग्रुप डोनर कौन सा है, एस-एडिनोसाइल मिथ्योनिन। ये बहुत इंपॉर्टेंट वाइवा क्वेश्चन होता है, ये ना आए तो फेल भी कर देते होते हैं। एस-एडिनोसाइल मिथ्योनिन के प्रेजेंस में तीन दफ़ा इसकी मिथाइलेशन कराई, तीन दफ़ा एस-एडिनोसाइल मिथ्योनाइन मिथ्योनिन को एस-एडिनोसाइल होमोसिस्टीन में कन्वर्ट किया, मिथाइल ग्रुप लिया और फिर मिथाइल ग्रुप इसके तीनों एंड्स पे लगा दिया गया, इधर, इधर और इधर, और ये बन गया phosphatidylcholine. ये हमारे पास थी। और फॉस्फोटिडिल एथेनॉलामीन को बनाने के लिए हमारे पास एक बेस एक्सचेंज रिएक्शन भी होता है। ये तो डीकार्बोक्सिलेशन रिएक्शन था, एक और भी होता है, उसमें फॉस्फोटिडिल सेरीन आता है और इथेनॉलामीन आता है, और ये जो फॉस्फोटिडिल सेरीन है इसमें से फॉस्फोटिडिल आ जाता है और इथेनॉलामीन ये कंबाइन करके फॉस्फोटिडिल एथेनॉलामीन बना देते हैं और जो सेरीन है वो रिलीज़ हो जाता है। और ये होता है phosphatidyl ethanolamine serine transferase base exchange reaction. और इसमें से फिर आगे इसी तरह मिथाइल ट्रांसफरेज से phosphatidylcholine बन जाता है। जो कोलिन है हमारे पास, ये इसकी रीयूटिलाइजेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कभी ऐसे होता है कि इसकी नीड्स इनसफिशिएंट होती हैं, डाइट बहुत एसेंशियल डाइटरी न्यूट्रिएंट है। अब ये डी नोवो सिंथेसिस इसकी डी नोवो सिंथेसिस भी होती है ह्यूमंस में, लेकिन फिर भी ये इंसफिशिएंट क्यों हो जाता है? वो इसलिए कि कोलिन जो है वो डाइटरी इंटेक से तो हम लेते हैं, लेकिन वो इसका मतलब है कि वो कोलिन किसी और पर्पज़ के लिए यूज़ हो गया, जी जो हमें चाहिए था उसलिए यूज़ नहीं हुआ, क्योंकि choline is also used for the synthesis of acetylcholine, जो कि न्यूरोट्रांसमीटर है, वो भी बॉडी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं लड़कों आदमियों में इसकी जो रिक्वायरमेंट होती है वो फिफ्टी फाइव फिफ्टी मिलीग्राम होती है और जो वुमेंस में इसकी रिक्वायरमेंट होती है वो फोर ट्वेंटी फाइव मिलीग्राम होती है। और जो phosphotidylcholine है।